सबसे बड़ी वैक्सीन उत्पादक कंपनी सीरम इंस्टीट्यूट की वैक्सीन कोविशील्ड को भारत में इमरजेंसी यूज की, यूज की अनुमति मिल गई है। ब्रिटेन में इस वैक्सीन को इमरजेंसी यूज की अनुमति मिलने के बाद माना जा रहा था कि भारत में भी इसकी परमिशन मिल जाएगी और सीरम इंस्टीट्यूट ऑक्सफोर्ड की वैक्सीन में पार्टनर है और देश में इस वैक्सीन को कोविशील्ड के नाम से बेचा जाएगा, बेचेगी। आपको बता दें कि ब्रिटेन दुनिया का पहला ऐसा देश है जिसने ऑक्सफोर्ड एस्ट्रेजेनेका वैक्सीन के इमरजेंसी यूज की परमिशन दी थी और भारत में सीरम इंस्टीट्यूट पहले से ही इस वैक्सीन के पांच करोड़ डोज तैयार कर चुकी है। वहीं नए साल पर कोरोना को हराने की तैयारी पूरी कर ली गई है। कल देश के सभी राज्यों में वैक्सीनेशन का ड्राई रन किया जाएगा। Rajasthan में भी कल सात जिलों में corona vaccine का ट्रायल रन होगा। केंद्र से Rajasthan को सात जिलों में ड्राई रन करने की परमिशन मिल चुकी है और जयपुर, भीलवाड़ा, करौली, अजमेर, बांसवाड़ा, जोधपुर और बीकानेर में कल ड्राई रन देखा जाएगा। इसकी तैयारी हो चुकी है। तो बहरहाल साफ तौर पर यह है, जनता जिस चीज का इंतजार कर रही थी, देश की जनता जो पीड़ित है, जो इस बीमारी के चपेट में आए थे या जो लोग स्वस्थ हैं, सभी लोगों को इंतजार था कि वैक्सीन कब आएगी, लेकिन यह बड़ी खुशखबरी है। अनूप कुमार वरिष्ठ चिकित्सक इस वक्त हमारे साथ जुड़ गए हैं सफदरजंग से। इसके अलावा आपको बता दें कि हमारे सहयोगी शशि भी हमारे साथ जुड़े रहेंगे। अनूप जी, स्वागत है आपका जी Rajasthan पर।
नमस्कार।
सर, जिस तरीके से आज यह बड़ी खुशखबरी आई है, वाकई में कितनी बड़ी सफलता है, क्योंकि पूरी दुनिया में अभी भी वैक्सीन को लेकर कई देशों में परमिशन है, इमरजेंसी यूज को लेकर कई देश बना रहे हैं, लेकिन साफ तौर पर चीजें क्लियर नहीं हो रही थी। हिंदुस्तान की इस वैक्सीन को परमिशन मिलना देश के लिए कितना बड़ा कहा जाए कि ये इस वक्त कितनी बड़ी खबर है ये।
बिल्कुल, सबसे पहले हमारी तरफ से सब लोगों को नए नव वर्ष की बहुत-बहुत शुभकामनाएं।
जी।
ये जो नई नए साल में जो खबर आई है बहुत ही बढ़िया और उत्साहवर्धक खबर है, जो कि आप जानते हैं serum institute of india जो है वर्ल्ड का सबसे बड़ा मैन्युफैक्चरर है वैक्सीन्स का।
जी।
ये वैक्सीन भारत में ही बनाई गई है और इसकी सबसे अच्छी बात यह है कि इस वैक्सीन को स्टोरेज कंडीशंस जो हैं इंडियन कंडीशंस में रखने में बड़ा ईजी होगा, क्योंकि हम इसको नॉर्मल रेफ्रिजरेटर में छह महीने तक रख सकते हैं।
हम्म। हम्म। जी।
जो दूसरी वैक्सीन की हम बात कर रहे थे, फाइजर वैक्सीन है, उसको हमें बहुत ज्यादा कोल्ड स्टोरेज में रखना पड़ता था।
जी।
इस वैक्सीन का फायदा एक तो यह है कि हम इसको आराम से रेफ्रिजरेटर में रख सकते हैं for up to six months.
hmm.
Number two, इसकी एफिकेसी भी सेवेंटी टू नाइन्टी परसेंट पाई गई है दो डोसेज की, जो हम फोर वीक्स के अपार्ट लगाते हैं।
जी। जी।
और सबसे तीसरा बात यह है कि इसका कॉस्ट बाकी जो वैक्सीन हैं उससे बहुत सस्ता है, क्योंकि भारत में ही बना है।
जी।
तो तीनों चीजों को देखते हुए भारत के लिए बहुत बड़ी उपलब्धि है।
हम्म।
आज हमारे पूरे भारत के लिए बड़ा गर्व का दिन है कि हमारे भारत में बनी वैक्सीन को पहले यूके ने मंजूरी दी और भारत में भी मंजूरी मिल गई है।
हम्म।
तो ये बहुत पूरे देशवासियों के लिए एक बहुत बड़ी अच्छी खबर है।
हम्म।
नहीं, बिल्कुल सही आपने कहा डॉक्टर साहब, लेकिन सवाल यह है कि कल ड्राई रन होने जा रहा है, यानी सरकार ने यह ब्लूप्रिंट तैयार कर लिया है कि वैक्सीन जैसे ही लोगों के लिए उपलब्ध होती है तुरंत किसको कैसे कैसे पहुंचाया जाएगा। लेकिन क्या इतनी बड़ी मात्रा में हिंदुस्तान की जनता के हिसाब से देखा जाए तो अगले एक दो महीने में ये जो है कि तैयार हो सकती है वैक्सीन, कैसे पहुंचेगा लोगों तक, कितना वक्त लग सकता है, कितनी चुनौतियां होंगी?
देखिए बिल्कुल, देखिए अब आपको ये याद रखना होगा कि भारत एक देश है जहां पर वैक्सीनेशन प्रोग्राम वर्ल्ड का सबसे बेस्ट प्रोग्राम माना जाता है और हमारे जो स्वास्थ्य मंत्री हैं डॉक्टर हर्षवर्धन जी, वो इस मामले में सबसे ज्यादा एक्सपीरियंस्ड हैं।
जी।
उन्होंने पोलियो को भी भारत से इरेडिकेशन किया था।
हम्म।
तो ऑलरेडी पूरे भारत में टीम्स बना ली गई हैं, पूरा सिस्टम प्लेस है और कैसे वैक्सीन को आप ट्रांसफर करेंगे from site of manufacture to the site of actual inoculation, और जो टीम को देंगी उनको भी ट्रेन कर दिया गया है।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म, hmm. जी।
तभी आप जानते हैं कल से ड्राई रन स्टार्ट हो रहा है, तो मुझे इसमें बिल्कुल भी कोई डाउट नहीं है कि हम इसको बड़े ही सफलतापूर्वक सबको दे लेंगे वैक्सीन।
जी। हम्म।
एक बात और, ये वैक्सीन सबके लिए नहीं है।
हम्म।
अभी अभी जो टारगेट्स बनाए गए हैं वो फ्रंट लाइन हेल्थ वर्कर्स हैं, कोरोना वॉरियर्स हैं, जो हाई रिस्क पेशेंट हैं मोर देन 60 इयर्स या 60 ईयर्स से कम जिनको कोमॉर्बिड कंडीशन है, इन लोगों को टारगेट किया गया है।
हम्म। हम्म।
पहले चरण में इनको दिया जाएगा और मुझे पूरी उम्मीद है जैसे जैसे आगे समय बढ़ेगा हम बाकी लोगों को भी वैक्सीन दे पाएंगे।
नहीं सर, बिल्कुल सही आपने कहा, लेकिन मेरा सवाल चूंकि अभी फॉर्मूला तैयार हुआ है, फॉर्मूला के बाद कुछ क्वांटिटी ऐसी तैयार हुई है जो फर्स्ट वर्कर है उनको पहुंचाया जाएगा, लेकिन हिंदुस्तान की आबादी के हिसाब से क्या वाकई में इतनी वैक्सीन तैयार हो पाएगी आने वाले वक्त में बहुत जल्द या लंबा वक्त लगेगा? इस सवाल का जवाब मैं दोबारा लूंगा सर, आपके पास आऊंगा। हमारे साथ शशि भी जुड़े हैं, कल की तैयारियों को लेकर उनसे अपडेट लेते हैं। शशि, कल ड्राई रन को लेकर तैयारी की जा रही है, केंद्र सरकार ने बाकायदा राज्यों को परमिट किया है और जिलों को भी चिन्हित कर दिया गया है। क्या तैयारियां हैं, कैसे कल ड्राई रन शुरू किया जाएगा और कैसे इसे वाकई में पता चल पाएगा कि वैक्सीन को लेकर पूरी तैयारी हो चुकी है, वैक्सीन जैसे ही मिलेगी तुरंत लोगों तक पहुंचाया कैसे जाएगा?
देखिए संजय, जिस तरह किसी भी विलक्षण घटना का इंतज़ार लोगों को होता है, उसी तरह से देश भर में जिस व्यक्ति को कोरोना के बारे में जानकारी है और जिसको वैक्सीन की उत्सुकता है, उन सब लोगों के लिए कल का दिन बहुत महत्वपूर्ण होने वाला है।
जी। जी।
पूरी तरह रिहर्सल होने वाली है किस तरह वैक्सीन लगाया जाना है।
जी।
और मैं इस पूरी चर्चा में देशवासियों का, प्रदेशवासियों का एक बात की तरफ ध्यान आकर्षित करना चाहूँगा। आपको ध्यान होगा तकरीबन छः दिन पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जब देश को संबोधित कर रहे थे तो उन्होंने इस बात का जिक्र किया था कि हिंदुस्तान में बनने वाली वैक्सीन न सिर्फ भारत बल्कि पूरी दुनिया की ज़रूरत को पूरा करेगी।
हम्म।
तभी प्रधानमंत्री के कहने के कुछ मायने होते हैं और उनकी बात में जो कॉन्फिडेंस था उससे लग रहा था कि लगभग लगभग देश वैक्सीन तैयार करने की स्टेज पर आ गया है।
हम्म।
जहाँ तक कल की तैयारियों की बात है, आपने बताया सात जिले बताए, लेकिन जयपुर और बांसवाड़ा ऐसे ज़िले हैं जहां पर चार चार सेंटर्स पर होगी। बाकी अजमेर, भीलवाड़ा, जोधपुर, करौली ये ज़िले ऐसे हैं जहां पर दो दो सेंटर्स पर होगी और बीकानेर में तीन सेंटर्स पर रिहर्सल होगी।
जी।
और इसके लिए 25-25 वॉलंटियर्स को, जो हेल्थ वर्कर्स हैं, उनको बुलाया गया है सेंटर्स पर।
हम्म।
पाँच हेल्थ वर्कर्स की महत्वपूर्ण भूमिका रहेगी, बाकी सब निगरानी में रहेंगे। पूरी चीज़ फॉलो की जाएगी।
जी।
जैसे कोई भी चीज़, मान लीजिए कोई भी वैक्सीन लगाने के लिए आता है व्यक्ति, उसको आने के बाद में क्या प्रक्रिया अपनानी होगी, किस तरह आइडेंटिटी कार्ड लेकर के आना होगा, किस तरह उसका रजिस्ट्रेशन होगा, कहाँ कहाँ खड़ा होगा, जो गैप मेंटेन करना है वो होगा, वैक्सीन की क्या प्रक्रिया है, वैक्सीन लगाने में कितने लोग मौजूद रहेंगे, उसकी पूरी रिहर्सल होगी। तकरीबन पाँच से सात मिनट एक व्यक्ति को वैक्सीन लगाने की पूरी प्रक्रिया में चाहिएंगे। इससे लोगों को समझना चाहिए, लोगों को धीरज रखना होगा।
हम्म हम्म हम्म।
पहले तो सबसे ज़्यादा आतुरता नहीं दिखानी होगी कि वैक्सीन आ गया है तो ना किसी को पैसे का प्रभाव दिखाना होगा कि ना किसी को अपने रसूख का प्रभाव दिखाना होगा।
बिल्कुल।
बहुत संयम बरतना होगा। विभाग ने तीन लाख सैंतालीस हज़ार ऐसे लोगों की लिस्ट तैयार कर रखी है जो हेल्थ वर्कर्स हैं, जो महिला और बाल विकास से जुड़े हुए हैं, जो ज़रूरी सेवाओं से जुड़े हुए हैं, जिनका भीड़ भरे क्षेत्रों में जाना का काम पड़ता है, जो सिक्योरिटी के काम से जुड़े हुए हैं, पुलिस में हैं, ऐसे लोगों के कोविड नाइन्टीन की वैक्सीन लगाना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि उनको भीड़ भरे और जोखिम वाले इलाके में काम करना होता है।
हम्म हम्म हम्म। हम्म हम्म जी। जी।
बाईस सौ चौबीस, दो हज़ार दो सौ चौबीस जो कोल्ड चेन है वो तैयार की गई है। इसके साथ ही यूनिसेफ है, यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम है और वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, ये सभी लोग इस पूरी रिहर्सल में कल सहयोग करने वाले हैं। जयपुर की जहां तक बात करें, मणिपाल हॉस्पिटल है, जेके लोन हॉस्पिटल है, बनी पार्क में एक पीएचसी है और एक रूरल सीएचसी है। इन सब जगह पर ये वैक्सीन की ट्रायल होगी और जो अब तक।
और बिल्कुल सही आपने कहा और साफ तौर पर यह तैयारी भरपूर दिखाती है, मुकम्मल तैयारी। शशि आपने सही कहा और कल देखना यह कि यह प्रैक्टिस वाकई में कितना आ, मैं अनूप जी आपसे यही सवाल लूंगा कि वैक्सीनेशन से पहले सरकार का यह ड्राई रन वाला जो प्रैक्टिकल प्रैक्टिस की जा रही है, यह कितना सधा हुआ कदम है?
बिल्कुल, देखिए किसी भी कोई बड़े प्रोग्राम को लॉन्च करने से पहले एक ड्राई रन किया जाता है, ये एक नॉर्मल प्रक्रिया है।
जी।
इसमें ये देखा जाएगा कि जो हमारा एक रीजनल सेंटर बनाया गया है वहां से District सेंटर तक वैक्सीन जाएगी और वहां से फिर हमें जो एक्चुअल वैक्सीनेशन सेंटर है वहां तक पहुंचाई जाएगी।
हम्म हम्म। हम्म हम्म
तो ड्राई रन में सब कुछ होगा एक्सेप्ट कि वैक्सीन नहीं दी जाएगी, तो कोई डमी को रखा जाएगा बट एक्चुअल वैक्सीन नहीं दी जाएगी, सिर्फ इंजेक्शन की प्रैक्टिस कराई जाएगी।
हम्म।
और आप ये जानिएगा कि ये इंट्रामस्कुलर इंजेक्शन है जो कि नॉर्मली हम वैक्सीन को भी इंट्रामस्कुलर देते हैं, तो कोई नई बात नहीं है हमारे हेल्थ वर्कर्स के लिए देना।
जी।
सिर्फ इनको ये समझाया जाएगा कि वैक्सीन को कैसे स्टोरेज रखना है, क्या सावधानियां बरतनी है, क्या छोटे-मोटे जो साइड इफेक्ट हो सकते हैं उनका कैसे आपको एक रजिस्टर में मेंटेन करना है।
हम्म हम्म बिल्कुल।
तो ये सब चीजों को सिखाया जा रहा है।
जी।
ये सब ड्राई रन होगा अगले कुछ दिनों में और उसके बाद मुझे पूरी आशा है कि बहुत जल्दी ये स्टार्ट हो जाएगा एक्चुअल वैक्सीनेशन।
हम्म हम्म। बिल्कुल सही आपने कहा डॉक्टर साहब, धन्यवाद आपका हमसे जुड़ने के लिए। तमाम जो जानकारी आपने दी है जनता तक पहुंची है और शुक्रिया, धन्यवाद इसके लिए। शशि आपका भी धन्यवाद पूरी जानकारी के लिए। साफ तौर पर यह है कि कल ड्राई रन है, लेकिन उसके पहले आज बड़ी खबर सामने आई है कि भारत निर्मित वैक्सीन को भी परमिशन मिल गई है ब्रिटेन की तरफ से और अब इसको जनता तक पहुंचाने की तैयारी। फिलहाल वक्त एक छोटे से ब्रेक का, ब्रेक के बाद भी खबरें लगातार जारी रहेंगी।